मात्मा गांधी जी एक राजनेटी कांदुलन देश में किया देश की मानस को समझते हुए एक जागरन खड़ा किया अंग्रेजों की हुकुमत से हमें मुक्ति मिल प्राप्ति करनी है उस समय में मालविय जी ने थोड़ा अलग हटके आजादी तो हो ही जाएगा उसके बाद क्या होगा उसके बाद अगर एक देश अपना सिक्षा को नहीं संभालेगा तब फिर शाद देश पराधिन हो सकता है थोड़ा हमारे आज़ पोड़ोस की देशों को देखिए बहुत दूर नहीं जाए हम अपने आज़ पोड़ोस की देशों को देखिए साइद मालविय जी ने सही सोचा था बी एच्यू बना और मैं कभी कभी देश की आजादी की पहले और आजादी की उपरांग जो इंस्टिचुशन्स अब बने हैं उस इंस्टिचुशन्स की जगर मैं थीम कॉंटेंट पढ़ता हूं उसकी धेव वाक्या पढ़ता हूं तब एक-एक सब्द में एक संपूर्णा तत्व हमारी सामने आता है जिसमें मैं अगर चार-पांश लोगों को पिछले ऐसा कहा जाए तो 200 सालों में स्वामी बिवेक अनद, योगी श्री अरविंद्व, महत्मा गांधी, मदन महुन मालविय, सर्वपली राधा कृष्ण ज्यागर में उद्धान दिप पांच लोगों को लूँ पांचों ने अपने डिस्कोर्स में सबसे महत्तों किसको दिया है किसी ने राजनिति गांधोलन खड़ा किया, किसी ने देश की आध्याद में गांधोलन खड़ा किया, किसी ने रेनेशा किया, किसी ने इंस्टिश्विशन बिल्ड़ अप किया, किसी ने कॉंटेंट डेवलप किया लेकिन सभी में एक सुत्र है सभी ने समाज परिवर्तन की कलपना शिक्षा की माध्यम से किया और विशेश करके उच्ष शिक्षा की माध्यम से किया उच्ष शिक्षा की दिशा क्या होनी चाहिए देश की अर्थनिती उसे जुड़ती है देश की समाजनिती उसे जुड़ती है देश की छबी उसे जुड़ती है देश की समाजिक संतुलन, समरसता समीधान के प्रती प्रती बद्धता प्रजात अंत्र के प्रती प्रती बद्धता ये सारे मूल चरीत्र का प्रोयक्साला शिक्षा है और उसी के प्रमुक घटक है प्रमुक कैटलिस्ट शिक्षक आज UGC ने 19 वी शदी बहुत पुराना ना जाएजे तो देश में गुरु शिश्य परंपरा और ज्ञान की परंपरा भारत्य ज्ञान की परंपरा जो आठ मड्यूल बनाई गई है उसमें से इसको भी रखा गया है कि भारत के ज्ञान परंपरा के बारे में भी चर्चा की जाएगी